Hello hello you welcome back to intraday match community. Hope आप सभी की trading अच्छे से चल रही होगी। ओके, तो आज हम बात करने वाले हैं bank nifty के प्री मार्केट एनालिसिस के बारे में। प्लस कल है ट्यूसडे, तो Finnifty का भी एक्सपायरी रहने वाला है। ओके, तो दोनों चीज़ों के प्राइस एक्शन के बारे में प्लस लेवल्स के बारे में आज हम डिसाइड डिस्कस करने वाले हैं, सॉरी। और होप आप सभी का आज का trading सेशन अच्छे से गया होगा। जो भी मार्केट ने नीचे बॉटम बनाया उसके बाद अच्छा खासा एक रैली ऊपर के साइड किया, बोल सकते हो कि डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट आराम से आप इजीली वहाँ पर कैप्चर कर सकते थे। ओके, तो वो एक चीज़ आज के दिन में देखने को मिली। रेस्ट दूसरा एक बोल सकते हो कि पेड कम्युनिटी में हमने यहाँ पर एक trade दिया था ग्यारह बजे के आसपास, तो ये वाला जो भी दूसरा बॉटम था वो भी हमने कैप्चर किया था। ओके, तो आपको भी ऐसे ही अच्छे खासे ट्रेड्स कैप्चर करने हो प्लस बोल सकते हो कि हमारी प्रीमियम कम्युनिटी है उसका एडवांटेज चाहिए तो आप भी हमारी पेड कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हो। सभी की चीज़ें, सभी के लिंक्स हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दी गई है। ओके, तो चलिए चालू करते हैं आज का प्राइस एक्शन एनालिसिस। तो bank nifty की बात करें तो गाइज ऑलमोस्ट बोल सकते हो कि छः से सात पॉइंट जैसा कुछ bank Nifty gap up open हुआ था या फिर फ्लैट ओपन हुआ था बोल सकते हैं। ओके, उसके बाद आप देखो फर्स्ट कैंडल कितनी वॉलेटाइल थी। स्टार्टिंग की तीन से चार कैंडल मार्केट बोल सकते हो कि उसी की रेंज में trade किया। ओके, प्लस एक चीज़ क्या था कि जो भी कल का बोल सकते हो कि डे लो, तो यहाँ पर जो भी कल का डे लो तो, तो वहाँ पर हमें लगा कि मार्केट वो एक फेक ब्रेकडाउन दिखा सकता है और वही चीज़ देखने को मिली और वहाँ से मार्केट वन साइडेडली ऊपर की साइड जाता जाता हुआ देखने को मिला। ओके, तो आज के दिन में एक बोल सकते हो कि मेजर रेंज मार्केट प्ले करता हुआ दिखा हमें। और इफ़ आप हमारा ट्विटर भी ट्विटर हैंडल आप फॉलो करते हो तो वहाँ पर एक चीज़ मैंने शेयर करी थी कि मार्केट के नीचे की एक रेंज ये है, ऊपर की रेंज ये है, जो उसका स्विंग हाई उसने यहाँ पर बनाया था। इफ़ ये एक अच्छा खासा डब्ल्यू यहाँ पर बन रहा था, ये डब्ल्यू का ऊपर की साइड ब्रेकआउट आता तो ये ऊपर जा सकता था, फोर्टी फोर थाउजेंड भी टच कर सकता था। ओके, बट मार्केट ने क्या किया कि वो स्विंग हाई ही नहीं तोड़ा। ओके, तो ये पॉसिबिलिटी मैंने बोली थी, इफ ये ऊपर सस्टेनिंग बेसिस पे यहाँ पर सस्टेन होगा तो ये ऊपर जाएगा, अदरवाइज ये नीचे का नीचे ये रेंज ही trade कर सकता है आज के दिन में। ओके, और वही चीज़ हमें देखने को मिली आज के दिन में। ओके, एनीवेज गाइस चले चलते हैं लेवल्स पर और लेवल्स की बात करते हैं कौन कौन से लेवल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। ठीक है, तो देखो मार्केट क्लोज हुआ है फोर्टी थ्री थाउजेंड, एक सेकेंड, यस ओके, यहाँ पर है forty three thousand five eighty four वाला लेवल। ठीक है, तो फाइव एटी फोर थोड़ा बहुत ऊपर यानी कि जो भी रेंज है उसके बीच में मार्केट क्लोज हुआ है। ओके, तो if market को ऊपर जाना होगा तो उसके लिए कौन कौन से लेवल्स यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। देखो फाइव एटी फोर यानी कि फाइव सिक्स हंड्रेड ही बोल सकते हो, फोर्टी थ्री सिक्स हंड्रेड। ठीक है, तो उससे इफ उसे ऊपर जाना होगा तो यहाँ पर सेवन हंड्रेड और सेवन ट्वेंटी जो भी अपना ऊपर वाला स्विंग हाई है आज का, तो फर्स्ट वो टारगेट एरिया अपने ले सकते हैं। तो यहाँ पर अपने लिख सकते हैं कि फोर्टी थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड से सेवन ट्वेंटी ओके तो ये फर्स्ट टारगेट एरिया अपना ऊपर की साइड में हो जाएगा ओके तो वो एक चीज़ ध्यान में रखिएगा क्योंकि मार्केट जब तक ऊपर की साइड जो रेंज चल रही है ना यहाँ पर एक अच्छा खासा बोल सकते हो कि दो सौ से ढाई सौ पॉइंट के रेंज हमें bank nifty में देखने को मिल रही है ओके तो वो रेंज इफ ऊपर की साइड जब तक टूटती नहीं है तब तक मार्केट ये रेंज में trade कर सकता है ओके तो फर्स्ट छोटा मोटा टारगेट ऊपर की साइड हम वो लेके चल सकते हैं और इफ उसके ऊपर भी फिर सेवन ट्वेंटी फिर वो सस्टेन कर जाता है और ऊपर जाने का ट्राई करता है तो जो भी प्रीवियस टू आज का दिन और उसके प्रीवियस दिन यानी कि जो भी फोर्टी थ्री एट एटी वाले लेवल्स थे हमारे, वो जो भी स्विंग हाईज है ये वाला, तो वो स्विंग हाई तक मार्केट trade करने का ट्राई कर सकता है कल के दिन में इफ मार्केट को ऊपर की साइड में ब्रेकआउट मिलता है तो ओके तो वो एक चीज़ की पॉसिबिलिटी बनेगी गाइस इफ मार्केट में बाइंग मोमेंटम रहा तो, तो वो दो लेवल्स आपको ध्यान में रखने, ओके अदरवाइज 880 से ऊपर फिर एक हमारा साइकोलॉजिकल लेवल आ जाएगा 44,000 का ओके तो 44,000 फिर हमारा एक फाइनल टारगेट भी रख सकते हो, क्योंकि फिर जो भी राउंड लेवल्स आपको भी पता है कि राउंड लेवल्स के आसपास जो भी सेलर्स होते हैं वो सेलर्स तो अपनी पोजीशंस एक्टिव करना स्टार्ट कर सकते हैं, तो वहाँ पर कॉल राइटिंग थोड़ी बहुत बढ़ सकती है। और उससे ऊपर यहाँ पर ही आप बोल सकते हो कि जो भी था सिक्सटीन ऑफ नवंबर का आ, बोल सकते हो कि सेलिंग आया था, उसके बाद 500 पॉइंट का गैप अप गैप डाउन हमें देखने को मिला, तो वो क्लोजिंग तक मार्केट मूव हो सकता है इफ इसमें अच्छी खासी बाइंग मिली तो ओके फिर या फिर एक पॉसिबिलिटी क्या बन सकती है यहाँ पर कि मार्केट जो भी रेंज बना रहा है ना, तो वो कल के दिन में मे भी यही रेंज में trade करे और जो भी एक्सपायरी है वो एक्सपायरी के दिन फिर वन साइडेड मोमेंटम हमें इधर साइड या फिर ऊपर या फिर नीचे वो दिखा सकता है ओके तो ये एक पॉसिबिलिटी बनने के चांसेस यहाँ पर बढ़ जाएंगे, तो वो थोड़ा उसके लिए हमें प्रिपेयर रहना, ठीक है। अभी लेवल्स नीचे की बात करते हैं, कौन कौन से लेवल्स हमारे लिए नीचे इंपॉर्टेंट हो जाएंगे ओके तो जो भी एक सेकेंड, नीचे की साइड जो भी अपना फर्स्ट आज का डे लो था वो एक फर्स्ट अपना बोल सकते हो कि सपोर्ट एरिया हो जाएगा, ठीक है। तो जब तक के लिए आज का डे लो बोल सकते हो कि डे लो नहीं टूटता ना नीचे तक, तब तक थोड़ा सेलिंग के लिए हम नहीं जाएंगे ओके क्योंकि थोड़ा बहुत बोल सकते हो कि बाउंस आने की पॉसिबिलिटीज़ है मार्केट में, क्योंकि मार्केट देखो आज हायर लेवल्स पर सस्टेन कर रहा था, भले थोड़ी बहुत सेलिंग लास्ट लास्ट में दिख रही है, बट बोल सकते हो कि इफ इसे सेलिंग ही दिखाना होता तो वो आराम से आज का जो भी डे लो या फिर स्विंग लो बनाया था वो इजीली तोड़ देता और नीचे की साइड मूव होना स्टार्ट करता लाइक दिस. देखो ये वाला दिन है कैसा अच्छा खासा वो डे लो के आसपास क्लोज हुआ, तो ऐसा कुछ बना था तो वहां पर कन्विक्शन आता और पी साइड हम जा सकते थे। बट यहाँ पर बोल सकते हो कि इक्विलिब्रियम फेज में मार्केट क्लोज हुआ है, जहां पर ओपन हुआ है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वहीं पर क्लोज हुआ है, ठीक है। तो end of the day overall कुछ भी मूवमेंट नहीं है मार्केट में, वो एक चीज़ अपने बोल सकते हो। तो फर्स्ट टू फर्स्ट टारगेट अपना जो भी स्विंग लो है यानी कि फोर्टी थ्री फोर फिफ्टी से फोर सिक्सटी वाले लेवल्स है ये वाले, तो वो एक चीज़ आप नीचे की साइड में ध्यान रखिएगा। इफ चलो एक चीज़ वो भी मान लेते कि नीचे जाता है तो फोर बोल सकते हो कि फोर फिफ्टी से फिर इफ़ ये नीचे जाता है तो फोर्टी थ्री से थ्री हंड्रेड सॉरी तो फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड यहाँ पर एक हमारा लेवल ऑलरेडी हमने पहले से ही ड्रॉ करके रखा है, जहाँ पर मार्केट मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया था यहाँ पर ओके और इवन यहाँ पर भी एक चीज़ दिखी कि अच्छा खासा सपोर्ट लेने के बाद वन साइडेडली ऊपर मूव हुआ था ओके तो एक सपोर्ट ये भी हो सकता है इफ मार्केट नीचे की साइड ब्रेकडाउन देता है तो ये 43 300 तक मूव हो सकता है। रेस्ट 43,000 भी थ्री हंड्रेड इफ सस्टेन नहीं होता तो फिर सीधा सीधा ये मार्केट 43,000 तक नीचे की साइड मूव हो सकता है राइट तो ये तो हो गए लेवल्स की बात। ओके गाइस तो होप आप सभी को सभी लेवल्स यहाँ पर समझ में आ रहे होंगे ओके रेस्ट थोड़ा बहुत सिनारियो ग्लोबल सेंटिमेंट्स पे डिपेंड करेगा कि गैप अप होगा या फिर गैप डाउन और थोड़ा बहुत गिफ्ट nifty पे डिपेंड करेगा। और मोस्टली सभी चीज़ें कैसे देख रही है ऑलरेडी मैंने आपको एक वीडियो में समझा दिया तो वो भी आप यूट्यूब पे जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है? रिसेंट वीडियो ही है आई थिंक तो देख लीजिएगा। अभी चलते हैं Finnifty पे गाइस Finnifty भी एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं कल उसका एक्सपायरी Finnifty में एक इंटरेस्टिंग सा प्राइस एक्शन सिनारियो यहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है, क्योंकि आप एक चीज़ यहाँ पर देख सकते हो कि जो भी उसका दो दिन का प्राइस एक्शन है, एक प्रीवियस डे की फ़र्स्ट कैंडल थी, उससे उसने ऊपर की साइड मोमेंटम दिया। आज के दिन में भी बोल सकते हो उसके आसपास से फ़र्स्ट बाउंस सेकंड बाउंस भी वहीं से लिया ओके तो जो भी प्रीवियस डे के स्विंग लोस थे उसका सपोर्ट बन गया और एक रेंज और स्विंग्स बोल सकते हो कि नीचे की साइड कॉन्ट्रैक्ट होता होता नीचे की साइड ऐसा आ रहा है ओके तो ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगल जैसा पैटर्न यहाँ पर बन रहा है। तो ये डिसेंडिंग ट्रायंगल कल अभी इसका एक्सपायरी भी तो इसका बोल सकते हो कि ब्रेकआउट ऊपर की साइड भी आ सकता है, नीचे की साइड भी आ सकता है। तो ये एक पॉसिबिलिटी बनेगी Finnifty में तो उसका थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है? तो ये एक पैटर्न यहाँ पर बन रहा है जो हम trade कर सकते हैं कल के दिन में, ओके? तो चले लेवल्स की बात करते हैं, ऊपर जाएगा तो मार्केट क्या क्या कर सकता है, ठीक है? इफ़ मार्केट बोल सकते हो कि Finnifty यहाँ से फ्लैट ओपन होकर ऊपर की साइड हमारा ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट करता है या फिर गैप अप ओपन हो जाता है तो प्रीवियस डे के जो भी स्विंग हाइज है 19,635 से 650 ओके तो 19,650 राउंड फिगर ले लीजिए। तो फ़र्स्ट टारगेट हमारा जो भी प्रीवियस डे के स्विंग हाइज है यानी कि फ्राइडे के स्विंग हाइज है वो हमारा फ़र्स्ट टारगेट ऊपर की साइड में हो जाएगा 19,650 ओके फिर उससे भी फिर ऊपर जाता है तो फिर 19,719 यानी कि एक जो भी गैप एरिया यहाँ पर हमारे पास पेंडिंग है वो गैप एरिया तक मार्केट बोल सकते हो कि trade करने का ट्राई कर सकता है कल के दिन में इफ़ बाइंग आई तो ठीक है? तो ये दो लेवल्स मेनली मैं लेके चल रहा हूँ। इफ़ फिर ज़्यादा बाइंग रही तो फिर बोल सकते हो कि ये जो भी स्विंग है सिक्सटीन ऑफ़ नवंबर के स्विंग हाइज ये वाले जहाँ से सेलिंग आई थी तो वहाँ तक जाने का ट्राई कर सकते हैं फिर वहाँ पर जाके थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग हमें दिख सकती है ओके तो ये तीन लेवल्स ऊपर की साइड में इंपॉर्टेंट हो जाएँगे गाइस तो वो ध्यान में रखिएगा। अभी नीचे के लेवल्स की बात करते हैं नीचे जाएगा तो क्या करेगा? तो फ़र्स्ट फ्लैट ओपन होगा तो बोल सकते हो कि देखो स्टार्टिंग में वॉलिटिलिटी रही तो जो भी सपोर्ट एरिया है उसका वो है नाइनटीन फोर फिफ्टी के आसपास फोर फिफ्टी तो नहीं, ये है हाँ four seventy one okay nineteen four seventy one के आसपास तो वो टूट सकता है ओके तो एक पॉसिबिलिटी वो है इफ़ ये टूटता है तो हमारे पास नीचे की साइड एक गैप एरिया ही बोलेंगे हम इसे ओके हम्म ये नीचे आएगा ना तो सीधा 19,426 के आसपास हमारा फर्स्ट टारगेट एरिया यहाँ पर है, क्योंकि आप देखोगे यहाँ पर मार्केट मल्टीपल टाइम सपोर्ट लिया था तो 19,426 के आसपास फर्स्ट हमारा सपोर्ट एरिया हो जाएगा या फिर टारगेट एरिया बोल सकते हो। और उससे फिर नीचे जाएगा तो यहाँ पर आप देखो मल्टीपल टाइम यहाँ पर उसने सपोर्ट लिया था तो वो है 19,366 का एरिया। ओके, तो यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन्ड है, तो ये लेवल्स आप ध्यान में रख सकते हो। और आपको पता ही है बहुत सारे लेवल्स ऐसे हम बताते हैं जो आपको लाइव मार्केट में अच्छे से बोल सकते हो कि वर्क करते हैं और आपको trading में अच्छे से हेल्पफुल हो सकते हैं। ओके, तो ये सभी लेवल्स आप ध्यान में रखिएगा। फर्दर 366 भी नीचे टूटता है तो जो भी गैप एरियाज नीचे की साइड है यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, तो ये गैप एरिया फिल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इवन एक ट्रेंड लाइन हमने नीचे से भी खींचा था और बहुत टाइम से ये ट्रेंड लाइन चल, चलता हुआ आ रहा है। तो एक चीज़ क्या देखी, ट्रेंड लाइन का फेक ब्रेकडाउन दिखा और फिर से मार्केट ट्रेंड लाइन के ऊपर आ गया है। ओके, तो अभी एक चीज़ क्या है, मार्केट थोड़ा बहुत पॉजिटिव जाने की कोशिश कर सकता है और इफ थोड़ा बहुत डिप भी लेता है तो यहाँ पर ये जो भी सपोर्ट एरियाज है 426, 366 उसके आसपास फिर से ये बिल्डअप बना के वो ऊपर जाने का कोशिश कर सकता है। बिकॉज आपको यहाँ पर दिख रहा हो कि ये सपोर्ट प्लस नीचे से ट्रेंड लाइन भी आ रहा है, तो ये मल्टीपल सपोर्ट यहाँ पर हो जाएंगे, तो वो भी थोड़ा बहुत पॉजिटिव सेंटीमेंट वहाँ पे बना सकता है। ओके, तो मोस्टली सभी लेवल्स मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दिए Finnifty plus plus bank Nifty. Okay, तो होप आप सभी को ये सभी चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही होगी। तो बस इसे अच्छे से आपकी trading में यूज़ करिए। प्लस लाइव मार्केट में भी हम अभी तो लाइव आते हैं मोस्टली बोल सकते हो, आज भी हम तीन घंटे लाइव आए थे। ओके, तो लाइव में तो हम रहते ही है, तो सभी मोस्टली क्वेरीज आपकी वहाँ पर ही सॉल्व हो जाती है। ओके, तो आज के लिए इतना ही रखेंगे गाइस। प्लस कोई भी क्वेरीज या फिर कोई भी फीडबैक हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बोल सकते हो। तो जो भी क्वेरीज होगी तो हम वहाँ पर आपको आ, आ, वो सॉल्व करने का ट्राई करेंगे इन शॉर्ट। ओके, तो आज के लिए इतना ही guys, thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट लर्निंग वीडियो में।